हलो फेंड वेलकम टू मेच चैनल आज हम वीडियो पर ये बात करते हैं कि बालों में नीबू का रस लगाने से कौन-कौन सी समस्यां हो सकती हैं और बालों में नीबू लगाने से पहले कौन-कौन सी सवधानियां बरतनी चाहिए बालों पर नीबू का रस लगाने से कई फायदे हो सकते हैं लेकिन सही तरीके से बालों पर नीबू का रस न लगाने से बालों को कई नुकसान भी हो सकते हैं अक्सर बालों पर डेंडरफ की परेशानी होने पर कई लोग नीबू का रस लगाने की सलहा देते हैं वहीं हमेंसे कई लोग बिना सोचे समझे डैंडरफ को दूर करने के लिए नीबू का रस लगा भी लेते हैं नीबू स्वास्त से लेकर स्किन और बालों के लिए फायदे मंद होता है इस से स्किन और बालों की कई परिशानी को दूर भी किया जा सकता है अंडे से लेकर नारियल तेल में इसे मिक्स करके लगाने से बालों और चेहरे की कई परिशानी दूर होती है इस बात में कोई शक नहीं है लेकिन क्या आप जानते हैं कि नीबू को बालों पर लगाने से कई तरह के नुकसान भी हो सकते है और नीबू लगाने से बालों में मौझूद डेंडरफ की परिशानी से शुटकारा मिल सकता है लेकिन अगर आप लंबे समय तक स्केल्प पर नीबू के रस को लगा कर रखते हैं तो यह स्केल्प पर रियक्शन कर सकता है जिससे स्केल्प का रंग गहरा और दाग धब्बे ह हो सकते हैं इसलिए हमेशा नीबू के रस की मातरा बहुत कम लें और साथ ही अगर आप इसे लगाते हैं तो इसमें पानी या कोई तेल मिलाकर ही लगाएं और पांस से दस मिनट से जादा न रखें दस से पंदरा मिनट के अंदर बालों को धो लें इसके अलावा नीबू ध रियक्ट कर सकता है जिसकी वजह से बालों में खुजली और रैशेज हो सकते हैं इसलिए इस बात का हमेशा ध्यान रखें कि नीबू का रस बालों में लगाने के बाद बाहर धूप में न निकलें साथी गर्मी में न रहें इसके अलावा बाल रूखे भी हो सकते हैं नीब या फिर दही के साथ मिक्स करके इसे अपने बालों पर लगाएं और बालों पर नीबू का इस्तमाल 15 से 20 दिन में ही करना चाहिए इसे बहुत जल्दी जल्दी बालों पर अपलाए नहीं करना चाहिए और अगर आप नीबू के रस को सीधे तोर पर बालों पर लगाते हैं तो यह आपके बालों को सफेद कर सकता है नीबू के रस में सिट्रिक एसिड होता है जो बालों के केराटिन को निकाल सकता है केराटेन एक प्रोटीन है जो हमारे बालों की रंगत को सुधारने में असरदार होता है ऐसे में बालों पर नीबू को ज़्यादा देर तक लगाने से और लगाने से पहले इसमें कोई अन्य चीजें जैसे नारियल तेल, बादाम, दही, बादाम का तेल, दही जैसे मिक्स जरूर करें ताकि सिट्रिक एसिट का असर आपके बालों पर ज़्यादा ना हो तो फैन इस तरह से बालों पर नीबू लगाते समय कुछ सावधानियां जरूर बढ़ते हैं जैसे लंबे समय तक बालों पर नीबू का रस ना लगाएं और नीबू का रस बालों में लगाने के बाद धूप में बैटना नहीं चाहिए और नीबू को सीधे तोर पर बालों में नहीं लगाना चाहिए इसके साथ कुछ अन्य चीजें नारियल तेल, बादाम तेल या फिर दही मिक्स जरूर करें और नीबू को 15 से 20 दिन में एक बार ही अपने बालों पर लगाएं तब ही नीबू का रस आपके बालों के लिए फाइदा पहुँचा सकता है बालों में नीबू का रस लगाने के बहुत सारे तरीके हैं आप चाहें तो नीबू के रस में पानी की कुछ बूंदे मिला कर लगाएं और निबू के रस को तेल में मिलाकर भी लगा सकते हैं सांती निबू के रस और शहद को मिलाकर लगाएं इसके अलावा निबू के रस और अलिव आल को भी मिलाकर लगा सकते हैं निबू के रस और अरंडी के तेल को भी मिलाकर लगा सकते हैं सानती आप चाहें तो नीबू के रस को शेंपू में मिला कर भी लगा सकते हैं और आप चाहें तो नीबू के रस और शहद को मिला कर भी अपने बालों को 10-15 मिनट के बाद धो सकते हैं इसलिए ज़्यादा तर एक्सपर्ट नीबू के रस को अज्याचीजों के साथ मिलाकर लगाने की सलहा देते हैं नीबू के रस में काफी मात्रा में सिट्रिक इसेड होता है जिससे बालों का केराटिन निकल जाता है अगर आप सही तरीके से बालों पर नीबू के रस को लगाते हैं तो नीबू का रस स्केल्प में कोलेजन को बढ़ाता है जिससे बालों की ग्रोथ तेज होती है सांथी नीबू रूसी को खत्म करने में भी मदद करता है और नीबू और शहद का मिश्रण सूजन रोधी गुणों वाला होता है नीबू और शहद का मिश्रण फंगल संकरमन को रोकता भी है बशर्ते की आप नीबू का रस बालों में लगा कर पंद्रा से बीस मिनट से ज़्यादा बिलकुल न रखें